नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Knowledge Library Science में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेज RamLal anand कॉलेज की। यहाँ पे जो नॉन टीचिंग स्टाफ की वैकेंसीज आई है उनके बारे में देखेंगे कौन कौन सी पोस्टें आई हैं, नंबर ऑफ पोस्ट क्या है, लास्ट डेट क्या है फॉर्म फिल करने की, ये सारी चीज़ें। आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये जो नोटिफिकेशन आया है ये 23 दिसंबर 2021 का नोटिफिकेशन है। और जो यहाँ पे पोस्ट कितनी है देखिए, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की एक पोस्ट है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, सीनियर असिस्टेंट की यहाँ पर एक पोस्ट है, असिस्टेंट की 5 पोस्ट है। आप यहाँ पे एज, मैक्सिमम एज भी देख सकते हैं साथ के साथ। और लेबोरेटरी असिस्टेंट की जो माइक्रोबायोलॉजी में है वहाँ पर एक पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट की 7 पोस्टें हैं, लाइब-, library attendant की यहाँ पे 11 पोस्ट है। आप देख सकते हैं यहाँ पर किसी कॉलेज में शायद ही इतनी पोस्ट निकलती है library attendant की, आप देख सकते हैं। तो एक बार फिर देखते हैं library attendant की कितनी पोस्ट है। यहाँ पे 11 पोस्ट है, जिसमें से 6 वैकेंसीज जो है वो जनरल कैटेगरी के लिए है, 3 ओबीसी कैटेगरी के लिए है, एक पीडब्ल्यूडी एलडी के लिए और एक पोस्ट जो है वो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए है। तो इस तरह टोटल मिला के ये 11 पोस्टें हैं और इसकी जो मैक्सिमम एज है जो वो 30 ईयर है, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं। और लाइब्रेरी लेबोरेटरी अटेंडेंट की 5 पोस्ट है, जिसमें से 2 जनरल कैटेगरी के लिए है, 2 ओबीसी के लिए है और एक ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए है। और जो मैक्सिमम एज यहाँ पर देख सकते हैं आप 30 साल है, ठीक है। तो यहाँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इस अभी इस नोटिफिकेशन में नहीं है, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो मैं उसका जो पीडीएफ है या तो टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल करवा दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। अदरवाइज़ मैं उस पर वीडियो भी बना दूंगा आप चाहेंगे तो। तो आइए देखते हैं इसमें लास्ट डेट क्या है फॉर्म फिल करने की। तो फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है ये 24 जनवरी 2022 है। और जो फॉर्म फिल करने के लिए जो ऑनलाइन पोर्टल ओपन किया जाएगा वो 30/12 यानी 30 दिसंबर से ओपन कर दिया जाएगा। आप यहाँ पे वेबसाइट से इनके पोर्टल पे जा सकते हैं और वहाँ से आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जो इसकी डिटेल्स है वो सारी डिटेल जैसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, फॉर्म फिल करने के बाद क्या हमें फॉर्म को कॉलेज भी भेजना है, ये सारी चीज़ें जब डिटेल नोटिफिकेशन आ जाएगा तो मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा, उससे आप देख सकते हैं और उसके हिसाब से आप, आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ एक और कॉलेज है, इस कॉलेज का नाम है Aurobindo College, Delhi university का ही ये कॉलेज है Aurobindo College, और ये मॉर्निंग का कॉलेज है। तो यहाँ पे जो जो पोस्टें आई हैं उनके बारे में देख लेते हैं। देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की एक पोस्ट है और इसमें मैक्सिमम एज 35 ईयर है। सीनियर पर्सनल असिस्टेंट की यहाँ पर एक पोस्ट है, 35 ईयर एज यहाँ पे भी है। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की एक पोस्ट है। और लाइब्रेरी की अगर बात करें तो लाइब्रेरी में यहाँ पर देख लीजिए Professional assistant Library यहाँ पे दो पोस्ट है और ये दोनों पोस्ट ही जनरल कैटेगरी के लिए है। और इसमें जो मैक्सिमम एज देख सकते हैं आप 35 ईयर है और जो इसका पे लेवल है वो सिक्स है। इसके अलावा Semi Professional assistant की भी दो पोस्ट हैं, दोनों जनरल कैटेगरी के लिए है और जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो थर्टी ईयर है और इसका जो पे लेवल है वो फाइव है। अग, अगली पोस्ट यहाँ पे देख लें तो यहाँ पर है लाइब्रेरी असिस्टेंट की। तो लाइब्रेरी असिस्टेंट की एक पोस्ट है टोटल और ये पोस्ट जो है वो एल डी कैटेगरी देख लेते हैं, हाँ पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए है। पीडब्ल्यूडी में भी LD category limited departmental post है ये, ठीक है। और इसकी जो एज है, मैक्सिमम एज है वो थर्टी ईयर है। इसके अलावा कई और पोस्टें हैं, जैसे कि सीनियर असिस्टेंट की एक पोस्ट है, सीनियर असिस्टेंट की एक पोस्ट है, जूनियर असिस्टेंट की एक पोस्ट है, लेबोरेटरी असिस्टेंट लेबोरेटरी असिस्टेंट की भी यहाँ पे कई सारी वैकेंसीज है। ये डिपार्ट डिपार्टमेंट वाइज है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। बॉटनी डिपार्टमेंट में एक पोस्ट है, केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में एक पोस्ट है, इलेक्ट्रॉनिक डिपार्टमेंट में दो पोस्टें हैं, फिजिक्स में दो पोस्टें हैं। अब जो लोग इसके लिए एलिजिबल हैं वो आप यहाँ पे एज देख सकते हैं और अपनी कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे पोस्ट देख सकते हैं। इसी के अलावा लेबोरेटरी अटेंडेंट की भी पोस्टें हैं, हर एक डिपार्टमेंट में अलग अलग हैं। जैसे कि बॉटनी डिपार्टमेंट में दो पोस्टें हैं, केमिस्ट्री में पाँच हैं, कंप्यूटर डिपार्टमेंट में एक एक है, इलेक्ट्रॉनिक डिपार्टमेंट में चार हैं, फिजिक्स डिपार्टमेंट में तीन हैं और जूलॉजी डिपार्टमेंट में दो पोस्ट है, ठीक है। अब देख लेते हैं library attendant की पोस्ट। तो library attendant की टोटल नौ पोस्टें हैं और इन नौ पोस्टों में से दो पोस्ट जो है वो जनरल कैटेगरी के लिए है। इसके अलावा तीन जो पोस्टें हैं वो ओबीसी, यहाँ देख सकते हैं, ये तीन पोस्ट जो है ओबीसी के लिए है, दो जो जनरल कैटेगरी के लिए है और ये एससी, आई थिंक ये एससी होगा, एसटी कैटेगरी के लिए है। यहाँ पर ये एक पोस्ट जो है एसटी कैटेगरी के लिए है और एक जो है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए है। और यहाँ पे जो मैक्सिमम एज है आप देख सकते हैं थर्टी ईयर है। बाकी इसका जो नो, डिटेल नोटिफिकेशन है जिसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, फॉर्म कैसे फिल करना है, जैसे ही मुझे मिलता है मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा, वो आप देख सकते हैं। बाकी आप कॉलेज की वेबसाइट पे भी विजिट करके देख सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही।